नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? अगर आपसे मैनिफेस्ट नहीं होता है तो आपको ये ट्राई जरूर करना चाहिए जो मैं अब आपको बताने वाली हूँ। बहुत टाइम से आप ट्राई कर रहे हैं लेकिन आपसे मैनिफेस्ट नहीं हो पाता है, तो आपको क्या करना चाहिए? आप जिस भी चीज़ को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं ना, उस चीज़ के बारे में आप इस तरीके से सोचना शुरू कर दीजिए कि ये आपको मिल ही चुका है, आपको इसको अब मैनिफेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आप दूसरी चीज़ के ऊपर Manifestation को लगा सकते हैं। इससे क्या होगा कि आप प्रेजेंट में पहली बात तो ऐसा सोचना शुरू कर देंगे कि वो जो चीज़ है वो आपको मिल ही चुकी है, अब आपको उसको मैनिफेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप दूसरी चीज़ों को मैनिफेस्ट करने में अपना ध्यान लगाना शुरू करेंगे तो एक तरीके से आप डिटैच भी हो जाएंगे और ईजी आप हो जाएंगे, मैनिफेस्ट भी बहुत ईजीली आप कर पाएंगे। अपनी Manifestation के साथ हमें बहुत ईजी होना होता है। हम जितने ज़्यादा ईजी होते हैं अपनी Manifestation के साथ में, उतना ही तेजी से यकीन मानिए हम मैनिफेस्ट करते हैं। ठीक है, जिंदगी को जी लीजिए उन पलों के बीच में जब आप अपनी Manifestation को लेकर के परेशान हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं, रो रहे हैं, बहुत प्रेशर में हैं, कोशिश कर करके हार चुके हैं, तो बस ये सोच लीजिए कि वो चीज़ भी बिल्कुल ऐसे ही मेरी लाइफ में जुड़ चुकी है जैसे ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके साथ में मैं जीती हूँ या जीता हूँ, और अब मुझे इस चीज़ को लेकर के बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। अब मुझे अपनी ज़िंदगी को जीना है। हर डाउट को हटा करके, हर फियर को हटा करके, हर वैसे सवाल को हटा करके जो मेरी Manifestation से जुड़ करके हर बार बीच में आते हैं और ब्लॉकेजेस का काम करते हैं। यकीन मानिए अगर आप इस तरीके से थॉट्स को क्रिएट करते हैं और अपनी Manifestation के साथ इजी होते चले जाते हैं, जितना ज़्यादा आप इजी होंगे उतना इजीली आप मैनिफेस्ट भी कर लेंगे। लेकिन जितना ज़्यादा आप डिफिकल्ट होंगे अपनी Manifestation के लिए डिफिकल्ट रोल प्ले करेंगे, आप खुद ही करेंगे। आप कंटिन्यू उस चीज़ के बारे में सोचते रहते हैं, परेशान रहते हैं, उस चीज़ को पा लेने की एक हुड़क सी आपके अंदर होती है और वो नहीं पाने के चक्कर में आप परेशान परेशान घूमते रहते हैं, अपने आप को नेगेटिव करते हैं, ओवर थिंकिंग आती है, दस तरीके की लोगों से आप बातें भी सुनते हैं, आप खुद भी उसी तरीके की बातें करना भी शुरू कर देते हैं। तो मैं यहाँ यही कहूँगी, मन को ऐसा पक्का बनाइए इस जगह पर कि वो चीज़ हो गई है, अब उससे ज़रूरी जो जुड़े हुए एक्शंस होते हैं ना, वो आप करते रहिए। एक्शंस लेने के लिए कोई भी नहीं रोकता है और ना ही मैं यहाँ पर रोकूंगी आपको। एक्शंस आपको लेने ही हैं, लेकिन उससे जुड़ करके ये जो चाह है, ये जो ऐसी वाली बात है कि यार वो तो मुझे चाहिए ही चाहिए, नहीं होगा तो ये हो जाएगा, नहीं होगा तो वो हो जाएगा, अरे ये अभी तक नहीं हुआ, अरे ये भी टेक्निक कर लिया, अरे वो भी कर लिया, अरे वो भी कर लिया, अरे वो भी कर लिया, वो सारी जितनी भी techniques हैं, मेथड हैं, आप दूसरे किसी Manifestation पे लगा लीजिए। देखिए ज़िंदगी में कोई एक ही चीज़ तो नहीं होती है जो सबसे बड़ी होती है, उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो इक्वली हमारे लिए उतनी ही ज़रूरी होती हैं और अगर उनमें से कोई ऐसी चीज़ है जो अभी आपके पास में नहीं है तो वो करना शुरू कीजिए। और अगर और भी कोई चीज़ नहीं है, आपको लगता है नहीं वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो मैं यहाँ ये कहूँगी अपने जीवन को आप मैनिफेस्ट करना शुरू कीजिए, उसकी खुशहाली को मैनिफेस्ट करना शुरू कीजिए, आप अपने आप को मैनिफेस्ट करना शुरू कीजिए। यस, मैनिफेस्ट योर सेल्फ वाले कॉन्सेप्ट पर काम करना शुरू करिए, ताकि आपको ये समझ में आए कि आप अपने ऊपर काम करना शुरू कर चुके हैं। आपकी खुशी ज़्यादा मैटर करती है बजाय किसी एक चीज़ के मिल जाने से, बजाय किसी एक जॉब को मैनिफेस्ट कर लेने से, बजाय किसी इंसान को मैनिफेस्ट कर लेने से, बजाय किसी घर को मैनिफेस्ट कर लेने से। आप सुकून में रहना पसंद करते हैं। आपके लिए आपका जो माइंड है, उसकी जो शांति है, उसका Manifestation सबसे बड़ा होना चाहिए। तो आप देखेंगे कि आप दूसरी चीज़ों को लेकर के सही रास्ते पे भी चल पाएंगे, मैनिफेस्ट भी कर पाएंगे, डिटैच भी हो पाएंगे। इस तरीके के अफर्मेशन यूज करेंगे कि ये चीज़ तो हो ही गई है, मुझे इसे मैनिफेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए, जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में हो चुकी हैं, क्या आप उसे मैनिफेस्ट करते हैं? आप उसके बाद भी उसको मैनिफेस्ट करते रहते हैं? नहीं ना, आप उसे एंजॉय करते हैं ना। तो अभी से ये सोचना शुरू कर दीजिए कि वो चीज़ तो हो ही गई है और अब मुझे अपने जीवन को एंजॉय करना है, मुझे अपनी लाइफ को जीना है, मुझे खुश होना है, मुझे अपने आप से प्यार करना है, मुझे अपने आप को मैनिफेस्ट करना है। तो इससे क्या होगा, जो भी चीज़ और जो भी ब्लॉकेजेस उस बीच में अटके हुए हैं और आपके नेगेटिव थॉट्स ही हैं, उस चीज़ से आप जुड़े हुए हैं, आप बहुत ज़्यादा उस चीज़ को पकड़ करके बैठे हुए हैं, आप बिल्कुल अपने आउटकम से डिटैच ही नहीं हो पा रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है कि आपका Manifestation आपसे दूर जाता रहता है या फिर वो पास हो करके भी मैनिफेस्ट नहीं हो पाता है। तो आप कुछ टाइम के लिए उससे खुद ही ऐसे दूरी बना लीजिए कि ये तो हो ही चुका है, मुझे इस चीज़ को अब मैनिफेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, because ये हो चुकी है, it's already done, it's already done, it's already done. तब आप देखेंगे कि कितनी तेज़ी से और कितनी जल्दी आप मैनिफेस्ट करते हैं। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार, thank you interact करिए ढेर सारा प्यार। I love you all. Tata.